हिंदु धर्म में सावन का पावन महीना बहुत शुब माना जाता है सावन का महीना भगवान भोलेनाद को समर्पित है जो तिशु शास्तर के माने तो जो भगत सावन के पावन महीने में भगवान भोलेनाद की विती विधान से पूजा करते हैं उनकी सारी मनुकामना पूर्ण होती हैं इस बार सावन का पवित्र महीना 14 जुलाई से शुरू हो रहा है जो 12 अगस्त तक चुलेगा इस बार सावन में कुल चार सोमवार पर रहे हैं कानपुर के मां गंगा तट पर बने आनंदेश वर्धाम में पिछले सालों की तरह इस बार भी तैयारी की जा रही है लेकिन अतिक्रमर की वज़े से बाबा के भक्तों को थोड़ा कश्ट अवश्य उठाना पड़ेगा प्रशासन की ओर से ना ही कोई पार्किंग को लेकर व्यवस्था की जाती है ना ही अतिक्रमर को लेकर इन सभी शिकायतों को लेकर कई बार प्रशासन के सामने अपनी बात को रखा गया लेकिन सब कुछ बेनती जा रहा सावन के स्वमारों की तयारियां जैसे हर प्रतिवर्श होती है उस तरह से की जा रही है सुचारू रूप से जो जो व्यवस्थाएं थी मंदिर प्रशासन की तरफ से वो पूरी तरह से की जा रही है बाकि पूलिस प्रशासन जीला प्रशासन से हम एक रिक्वेस्ट करेंगे व्यवस्थाएं कापी सारी बिगड़ हुई है और व्यवस्थाएं बहुत जाज़ा मात्रा में फैल चुकी है यह व्यवस्थाएं पार्किंग की व्यवस्थाएं कर देना यह बहुत बढ़ी बात है एक दिन के लिए परमान नगर व्यवस्थाएं होतीत बड़ी खुरपा होगी जिससे भक्तों को कापी सारी दिक्कोतों से मुक्त मिलें अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें स्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आईडी है at the rate jmd news slash